Welcome to Sarita's cookery classes. आज आप और हम मिलकर बनाएँगे काले चने का अचार।
चने का केरी का अचार बहुत ही टेस्टी बनता है, यह बहुत ही हेल्दी है। जब कभी सब्जी ना हो तो इसके साथ हम रोटी खा सकते हैं। एक बाउल में एक कप चना डालकर दो तीन बार पानी डालकर अच्छे से वॉश करेंगे इसे। चने में साफ पानी डालकर सात से आठ घंटे हम भिगोएँगे। काले चने को भीगते हुए आठ घंटे हो गए हैं। हम पानी को छान करके अलग कर देंगे। एक प्लेट पर कपड़ा रखकर चने को फैला देंगे। पंद्रह से बीस मिनट हमें फ़ैन के नीचे रखकर इन्हें सुखाना है। चने सूख गए हैं। हमने तीन कच्चे आम को कद्दूकस करके लिया है। एक बड़ा चम्मच अदरक को आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक है, नमक को आप अपना स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। प्लेट से कवर करके चने को छः से सात घंटे फूलने देंगे। एक पैन को गरम करके हम एक बड़ा चम्मच जीरा, दो बड़े चम्मच सौंफ, आधा बड़ा चम्मच अजवाइन, चौथाई बड़ा चम्मच मेथी दाना, इन सभी को हम मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट भूनेंगे। हमें मसालों को 80% ही भूनना चाहिए, ज़्यादा भूनने से इसका टेस्ट चला जाता है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। मसाले भून चुके हैं। इन्हें रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ग्राइंड करेंगे। रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही मसालों को जार में डाल के ग्राइंड करना चाहिए। यदि हम गरम मसाले को ग्राइंड करते हैं तो इनकी खुशबू चली जाती है। लिड से कवर करके हम इसे दरदरा पीस लेंगे। मसाले को हमने दरदरा पीस लिया है। इसे अब एक बाउल में निकाल लेंगे। एक पैन में एक कप mustard oil डालकर इसे अच्छे से गरम करेंगे हाई फ्लेम पर। तेल अच्छे से गरम हो चुका है, इसे अब बंद कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने देंगे। अब हम ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता, एक छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, चौथाई छोटी चम्मच काला जीरा, चौथाई छोटी चम्मच हींग। इसे अब अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम ऐड करेंगे पाँच छः कटी हुई हरी मिर्च। इसे एक मिनट तेल में अच्छे से भून लेंगे।
अब हम इस तेल को अचार पर डालेंगे। सात घंटे बाद चने बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अब हम ऐड करेंगे ग्राइंड किया हुआ मसाला, गरम तेल का मसाला। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक बड़ा चम्मच पिसी हुई राई। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अचार में तेल की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए। चने को तेल में डिप करके रखना है, नहीं तो अचार ख़राब हो जाएगा। अब हम इसे एक जार में भर कर रखेंगे। अब हम अचार को एक जार में भर कर रखेंगे। इसे हमें दो दिन तक सनलाइट में रखना है। दो दिन के बाद ये हल्का खट्टा हो जाएगा। आप इसे सर्व कर सकते हैं। चने के ऊपर तक तेल होना चाहिए। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक के बटन पर क्लिक करें। Thanks for watching my video.